Hello friends, welcome to Rahul sisodiya Academy. देखिए, bpsc tre 2.0 supplementary result जारी करवाने के लिए आज अभ्यर्थी अत्यधिक मात्रा में Miller high school ground Patna में एकत्रित हुए। आज का जो धरना प्रदर्शन रहा या फिर अभ्यर्थियों ने अपनी जो योजना बनाई उसका पूरा सार क्या रहा, आज जो घटनाक्रम घटित हुआ उसका पूरा सार क्या रहा, हम आपको पूरा बताएंगे, इसलिए वीडियो को आप अंत तक देखें। देखिए, अभ्यर्थियों ने जोरदार प्रदर्शन किया, देख सकते हो आप। अ, यहाँ पर लिखे हुए आपको भीख नहीं हक चाहिए, we want to supplementary result BPSC TRE 2.0 जो कि स्टूडेंटों का हक है, और जो BPSC TRE 2.0 supplementary result जो अभ्यर्थी मांग रहे हैं वो बिल्कुल जायज है। देखिए, यहाँ पर जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं ये दिलीप कुमार है, छात्र नेता हैं, उन्होंने भी अपना सहयोग दिया। अभ्यर्थियों ने आज अपनी जो बातें रखी उसमें बिल्कुल क्लियर कट कहा कि सरकार है, बिहार सरकार या फिर शिक्षा विभाग है या फिर जो शिक्षा मंत्री हैं या बोल सकते हैं आपके जो तेजस्वी यादव हैं या फिर जो नीतीश कुमार हैं सीएम, वो और जो आपके बीपीएससी जो आयोग है वो उनकी बातों पर ध्यान दे, अन्यथा उन्होंने एक डेडलाइन जारी की अभ्यर्थियों ने। अभ्यर्थियों ने बोला है कि हम गणतंत्र दिवस के बाद में, क्योंकि 26 जनवरी पड़ रही है कल, उसके बाद में मजबूर होंगे सड़कों पर उतरने के लिए हजारों की संख्या में और अहिंसात्मक आंदोलन करने की उन्होंने चेतावनी दी है। शांतिपूर्वक वो आंदोलन करेंगे, शांतिपूर्वक वो अपनी बातों को रखेंगे। अभ्यर्थियों ने विनम्र निवेदन किया है बिहार सरकार से, शिक्षा विभाग से और बीपीएससी से कि जो BPSC TRE 2.0 supplementary result है, जितनी भी पोस्ट वैकेंट है सभी वैकेंट पोस्टों पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट वो जल्दी से जल्दी घोषणा करें कि जल्दी से जल्दी रिजल्ट देने की कृपा करें। अभ्यर्थियों में काफ़ी अधिक रोष देखा गया, बहुत से अभ्यर्थी हैं काफ़ी दूर दराज से जुटे, कुछ अभ्यर्थी यूपी से भी सम्मिलित हुए, तो अभ्यर्थियों में एकजुटता दिखाई दी और तो अभ्यर्थियों ने कहा हमारी कहीं से भी कोई भी गलती नहीं है, आपका कोऑर्डिनेशन है बीपीएससी आयोग और शिक्षा विभाग का, वो उसमें क्या है समस्या वो आप खुद देखिए, हमें अपना BPSC TRE 2.0 result चाहिए। इसमें बहुत से अभ्यर्थी ऐसे थे जो ट्राई बेकर और अर्थात डीओबी से रह गए हैं और कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी थे जो एक दो मार्क्स से रह गए हैं। तो यहाँ पर अगर संपूर्ण पदों पर BPSC TRE 2.0 supplementary result आता है तो यहाँ पर अधिक से अधिक अभ्यर्थियों का चयन होने की उम्मीद है, जो कट ऑफ है आपकी डाउन रहने की उम्मीद है, एक या दो मार्क्स जो भी जितना भी रहे, जितने भी पद देखने को मिले, तो अभ्यर्थियों का निश्चित ही बेनिफिट होगा, अधिक से अधिक अभ्यर्थी इसमें सम्मिलित हो सकेंगे। तो अभ्यर्थी आज के जो धरना प्रदर्शन था Miller high school ground Patna में, जो अभ्यर्थी जुटे और जो दिलीप कुमार छात्र नेता थे उनके सहयोग से आज की बातें ये निकल के आई कि जो अभ्यर्थी है उनकी आगे की PLANNING यही है। उन्होंने आज, आज जो वो एकजुट हुए उसके माध्यम से आज उन्होंने स्पष्ट निर्देश दिया है सरकार को और शिक्षा विभाग को कि आप अपने फैसले पर पुनर्विचार करें तथा साथ ही बीपीएससी आयोग को सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकालने के लिए बोलें, अन्यथा की स्थिति में 26 जनवरी के बाद हम आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे और जो हम अपना आंदोलन है वो शांतिपूर्वक रखेंगे।
अभ्यर्थियों का यहाँ पर यह भी कहना था कि जो यहाँ पर जो लेटर लिखा है वो शिक्षा विभाग द्वारा लिखा गया है, जबकि अति पिछड़ा पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग है उसमें भी पद थे, उसके भी पद वैकेंट है, क्योंकि वहाँ पर देखा गया है कि सत्तर से अस्सी परसेंट और ज़्यादा ही अभ्यर्थी ऐसे हैं जो कि मल्टीपल पोस्ट पर चयनित होने के कारण वहाँ की पोस्ट वैकेंट रह गई हैं। तो पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा विभाग ने अभी कोई भी बीपीएससी के लिए ऐसा कुछ नहीं बोला है कि आप सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी न करें। यहाँ पर शिक्षा विभाग ने, क्योंकि आपको पता होगा यहाँ पर जो वैकेंसी थी वो दो प्रकार से थी, एक तो आपका एजुकेशन डिपार्टमेंट की वैकेंसी थी, एजुकेशन डिपार्टमेंट की वैकेंसी थी, और दूसरी आपकी किसकी थी, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग विभाग की कल्याण विभाग की वैकेंसी थी। तो उन्होंने कहीं पर भी ये नहीं बोला कि T R E two point zero result जारी न किया जाए। अब अभ्यर्थियों ने भाषा अर्था पर भी अपनी बातें प्रमुखता से रखें। उनका कहना था कि अगर आप भाषा अर्था वाला क्वालिफाइंग वाला भाषा अर्थांक शून्य न करते तो शायद जो स्टूडेंट है यहाँ पर जो डीओबी इत्यादि के कारण रह गए, एक मार्क से रह गए, वो उनका सिलेक्शन पहले ही हो जाता। तो आपकी जो गलतियां थी बीपीएससी द्वारा जो की गई थी, भाषा अर्थांक को शून्य करके रिजल्ट जारी किया गया था इत्यादि कारणों से आज अभ्यर्थियों को इस कड़ाके की ठंड में बाहर निकलना पड़ रहा है। यदि आप BPSC TRE 2.0 का सप्लीमेंट्री रिजल्ट देने के लिए पहले ही बोल देते तो अभ्यर्थियों को यहाँ पर इतनी मुसीबत का सामना न करना पड़ता। अभ्यर्थियों ने इसलिए विनम्र निवेदन किया है बिहार सरकार से भी कि आप पुनर्विचार करके रिजल्ट देने की कृपा करें।